आज तक रेटियो सुनता है सारा जहां ही आदेश दिया कि चार्ज शीट फाइल होने तक हाई कोट के पूरु जज केस के निगरानी करेंगे हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि इस केस में ऐसा क्या हो रहा था ये अदालत को ऐसा बोलने की नौबत आई फिर बात करेंगे खुलासे की जो एक ITI में हुआ है लेकिर पहले हेडलाइन सुनते हैं खुश्बू से जाइडस काडिला की कोरोना वैक्सीन जाइकोफ डी की कीमत तैह हो गई है इसके एक डोस के लिए दो सो पैसेट रुपे देने होंगे ये वैक्सीन बारे से अठारा साल के उमरवालें को लगाई जाएगी मुकेश अमबानी की अवास एंटीलिया की सुरक्षा बढ़ा दी गई है पताया जा रहा है कि मुंबई पुलिस कंट्रोल रूम को एक टाक्सी ड्राइवर का फोन आया था उसने जानकारी दी थी कि उसकी टाक्सी में बैठे दो लोग एंटीलिया की लोकेशन के बारे में पूछ रहे हैं दोनों वैक्तियों के पास एक बैग भी था कॉंग्रेस नेता गौरफ बलब ने अगस्ता वेस्ट लाइन से जुड़ी इटली की कमपने लियोनार्डो स्पा पर लगे प्रतिबंद को हटाने के केंद सरकार के फैसले पर सवाल खड़े करते हुए कहा है कि प्रधान मंत्री मोदी अभी रों गय थे वहाँ G20 समिट में उनकी मुलाकात इटली के प्रधान मंत्री से हुई और इस मीटिंग में अगस्ता पर चर्चा हुई उसके बाद ही इससे प्रतिबंद को हटाने का फैसला ले लिया गया 36 गड़ के सुकमा में CRPF के एक जवान द्वारा साथियों पर गोलियां चलाने का मामला सामने आया है इस घटना में चार जवानों की मौत हो गई है जबकि तीन अन्य जवान घायल हुए है पाकिस्तान की राजधाने इसलामाबाद में अब हिंदू मंदिर नहीं बनेगा इमरान खान सरकार के अंडर आने वाली Capital Development Authority ने मंदिर का जमीन आवंटन यानि ओलोकेशन ही रद कर दिया है चीन की Communist Party आज से तीन दिन की बैठक करने वाली है जिसमें मौजूदा राश्ट्रपती शी जिन पिंग को तीसरी बस तमे लाने पर मोहर लगाई जाएगी इस बैठक में प्रमक उपलब्धियों और एतिहासिक अनुभवों के अधारित एक रेजलूशन का रिव्यू करेगी और उमीद है कि उसे तुरंत पारित कर दिया जाएगा टीट्वेंटी वॉल्लकब के आखरी लीग मार्च में टीम इंडिया ने नामीबिया के खिलाफ टॉस जीत कर पहले गेंदबाजी का फैसला किया है टीम में वरुन चकरवर्दी की जगह राहुल चाहर को प्लेइंग 11 में शामिल किया गया है बत और टीट्वेंटी कप्तान विराट कोली का ये आखरी मुकाबला होने वाला है ऐसे में विराट इस मुकाबले में जीत के साथ टीट्वेंटी कप्तानी को अलवधा कहना चाहेंगे आप सुन रहे हैं आज तक रेडियो नोट बंदी की वो शाम आपको याद होगी जब अचानक प्रधान मंतरी मोदे टेवी पर नमुदार हुए और कहा कि रात बारा बजे से पांत सो और हजार के नोट कानूनी तौर पर वैद नहीं रहेंगे पांत साल हो गए उस बात को आज ही के दिन ये फैसला हुआ था तब महीनों लंबी कातारें लगी थी नोट बदलवाने के लिए नौकरी छूटने के बाद बहुत सारे लोगों ने पलायन किया था और दावे ये भी हुए थे कि सौ से जादा लोगों की मौत उन अलग-अलग कारणों से हुई थी जो नोट बंदी से पैदा हुए थे एक चीज़ शैद आपको और याद हो सरकार ने तब नोट बंदी को लेकर कई हसीन वादे किये थे बहुत सारे आश्वासन दिये थे तो वो क्या वादे थे सरकार के एक बार सुन लीजे फिर बात आगे बढ़ाते हैं पहली बार देश में ऐसा हुआ ट्रेजरी बेंच प्रस्टा चार के खिलाप कदम उठा रही है काले धन के खिलाप कदम उठा रही है जो सफलता मिली है जीज़ अभियान को कोई कल्पना ने कर सकता है कि सफलता मिले जन समर्थन मिला है और मैंने पहले दिन कहा है पचांस दिन मुश्किल है, मुश्किले बढ़ती जाएगी, लेकिन पचास दिन के बाद मुश्किले कम होते होते होते, स्थिती नार्मार होने में देर नहीं लगे। देश को छलांग लगाने की जरूरत है और वो तभी हो सकता है कि हर ट्रांजेक्शन पर टैक्स मिले। और इसलिए इसलिए डिमोनिटाइजेशन जरूरी है, देश के अर्थतंत्र का दाइरा बदलना है, देश के अर्थतंत्र को आगे ले जाना है, जब देश के अर्थतंत् को जेल भिजवाए जाएगा आतंक की नकसली फंडिंग पर रोख लग जाएगी और जाने क्या-क्या कहा गया था उस वक्त इसके बाद हुआ ये कि तकरीबन सौ फीजदी नोट वापिस आ गये थे बैंकों में तो कालिधन वाला मामला फुस पड़ गया NCRB ने कहा है कि 2018 में जितने नकली नोट पकड़े गए उससे जादा 2019 में पकड़े गए तो नकली नोट वाला भी मामला चलाया नहीं हूँ कितने करप्ट लोग उसके बाद जेल गए है इसका भी कोई अता पता है नहीं आतंकवाद और नकसलवाद खत्म नहीं हुआ ये तैह है डिजिटल लेंदेन बढ़ा ये फैक्ट है मगर RBI ही बता रहा है कि नोट बंदी के 5 साल बाद कैश लेंदेन में रिकॉर्ड बढ़ोतरी हो गई है तो वो उपलब्धी भी आधी अधूरी ही रह गई ऐसे में हमने सोचा कि इस एतिहासिक फैसले के 5 साल बाद एकोनॉमिस्ट इसके परिणामों को कैसे देखते हैं ये समझा जाए जरूरी इसलिए है क्योंकि सबका नजरीया अलग होता है तो हमने बात की दो एकोनॉमिस्ट से बिजनस टुड़े के मेनेजिंग एडिटर सिधार्थ जराबी से और दशकों तक बिजनस चैनल को लीड करने वाले और हाल फिलहाल स्वतंतर टिपणिकार आलोक जोशी से तो सिधार्थ से मैंने सवाल पूछा आज नोडबंदी के 5 साल पूरे हुए हैं सरकार की ओर से या भारते जन्ता पाटी की तरफ से कोई शोर शराबा सुनने को मिला नहीं इसका कारण क्या हो सकता है जो लक्ष इस फैसले के पीछे बताये गए थे जैसे काले धन की वापसी डिजिटल लेंदेन आतंकी फंडिंग पर रोक वगहरा क्या उनका पूरा ना हो पाना इसका पड़ेगी कि जो नोट्स इन सर्क्लेशन है जो आपने कहा सत्रा लाक चुहतर हजार करोड लाक करोड की जो अमाउंट थी डिमोनिटाइजेशन के समय पे अब वो बढ़कर जो हो गई है 29.17 लाक करोड हो गई है तो ये जो बहुत बड़ी एक उच्छाल है ये बैंक बढ़ने की और उसमें पिछले दो साल में पैंडेमिक आया है करंसी इन सर्क्लेशन में ये एक पैंडेमिक के बाद एक फीचर देखा गया और उसके पीछे शायद ये भी लोगों में जो एक महावल ऐसा पैदा हुआ डर पैदा हुआ तो लोगों ने कैश खूब सारा रहे थे उसके बाद कुछ समय बाद हमने देखा कि एक प्रकार से खूब मातरा में नोट करंसी नोट एकॉनमी में डाले गए रिजर्व बैंक आफ इंडिया दौरा ताकि किसी भी प्रकार की किलत ना रहे तो इन दोनों चीजों का मिशरन है जो ये संख्या जो हम नंब द पहले कि नोट्स कम हो जाएं ऐसा एक गोल है परंतो अब वो गोल नहीं है और दूसरे हाथ पे हम ये देख रहे हैं कि नोट्स इन सर्कलेशन भी बड़े हैं और साथ-साथ डिजिटल ट्रांजेक्शन भी बहुत बड़ी मातरा में बड़े हैं तो ये एक आप प्रकार से क है कि आश्चरे वाली बात है क्योंकि अगर हम देखें जो डिजिटल जो ट्रांजेक्शन की वॉल्यूम है वो भी बहुत बड़ी मातरा में बड़ी है और अक्टूबर दोहजार इकीस का अगर हम देखें तो लगभग सो बिलियन यूएस डॉलर याने साथ लाक इकतर हज 7.71 लैक करोड के बराबर का UPI ट्रांजेक्शन भी हुआ है तो कूल मिला के कैश भी धनादन चल रहा है और डिजिटल ट्रांजेक्शन भी धनादन चल रहा है और यही सवाल मैंने आलोग जोशी से पूछा उन्होंने क्या जवाब दिया सुनिये इसको जनता का भारी समर्थन मिला है इसके बावजूद आज अगर इसका नाम लेवा नहीं है कोई तो इसकी बिलकुल साफ वज़े ये है कि गिनाने के लिए कुछ नहीं है जब आपकी रिपोर्ट कार्ट में ऐसी हालत हो कि आप दिखाने लाइक नहों तो पिर आप पिता जी से छिपते गुमते हैं वही हल सरकार का है वो नोटमंदी का नाम ले तुरंट लोग पूछते हैं भही इसमें कौन सा फायदा हुआ पांच चीजें कहीं थी प्रधान मंतरी ने प्रधान मंतरी ने जो आठ नमूंबर 2016 को भाशन दिया था उसको अगर ध्यान दें बात म कौद और नकसल वाद की कमर तूट जाएगी और इसके बाद एक वेग सा पॉइंट और है कि किसानों व्यापारियों और श्रमिकों को कई फायदे होंगे और मद्वर्क को भी फायदे होंगे वो क्या फायदे किसको हो रहे हैं ये अभी तक तो दिखाई नहीं पड़ रहा है और इसी तरह नकली नोट तुरंट थी मतलब एक तरफ दोजार का नोट बादर में आया है उसके साथ ही ये खबरे आने लगी थी कि इसके नकली नोट आ रहे हैं इसका मतलब है कि वो भी नहीं रुका ब्रष्टाचार में कमी आने के बजाए ब्रष्टाचार बढ़ा होता है जिन जगों पर महां से जो रिपोर्टस आ रहे हैं वो कहने हैं लोग कि साथ सकती बढ़ी हुई है तो रेट डबल हो गया है इसलिए हो सकता है गिंते में कम दिखे लेकिन अमाउंट के हिसाब से देखेंगे तो बढ़ा हुआ दिखेगा और यही सबसे बड़ी पूछा कि हर फैसले का कोई नतीजा आता ही है इसके भी आये हैं मगर देखने का नजरिया सबका अलग हो सकता है आप यह बताइए कि नोट बंदी के फायदे या नुकसान आपकी नजर में क्या हुए देखे नोट बंदी के पीछे जो सरकारी कारण और थौट प्रोसेस थ था कि 5-6 लाक करोड का जो अवैद कैश है जिसे ब्लैक मैनी कहा जाए वो एक प्रकार से लिक्विडेट हो जाएगा और उतनी संख्या का पैसा फिर सामाजिक और वेलफेरिक एक्टिविटीज में इस्तिमाल हो पाएगा तो वो तो हुआ नहीं आपको ध्यान होगा कि इसके बेनिफिट क्या निकले इसके दो बेनिफिट निकले कि हमारी एकॉनिमी में जो फॉर्मलाइजेशन जिसे हम शब्द कहते हैं उसकी तरफ हमने मूमेंट शुरू की थोड़ा जो यह अब टैक्स आवाइडन्स है जी एस्टी द्वारा बाकी चीजों में सारे ट्रां जैक्शन ना हों सब कोई ओफिशल ही हों प्रॉपर कागजों के साथ हों वो एक हुआ है दूसरा बेनिफिट यह हुआ है कि डिजिटल पेमेंट के कारण बहुत बड़ी मात्रा में जो हम ऑनलाइन डेलिवरी सर्विसेज का एक हमने बहुत बड़ा देखा है व्यापक तो को अपना माल बेचने के लिए एक अवसर भी मिला है और तीसरा जो यह पैंडेमिक हुआ जो बिलकुल किसी के सोच से बाहर था उस टाइम आपको ध्यान होगा कि पैंडेमिक आने के बाद बहुत बड़ी मात्रा में डिजिटल जो शिफ्ट हुआ उसमें हमारे फाइनेशल ट्रांजैक्शन करने के पीछे जो पिछले 4-5 साल में आपने सुनाओगा फिंटेक रेवल्यूशन हो गई है बहुत सारे स्टार्ट अप्स आये हैं तो उसके कारण हमारे देश में अब आप एक रुपिया भी उसी स्पीड से और उसी अधिकार से भेज सकते हैं जितना को और यही सवाल मैंने आलोग जोशी से पूछा उनका जवाब क्या रहा है आप कह रहा हैं कि देखने का नजरी अलग हो सकता है तो देखे नोटबंदी के फाइदे गिनने हैं तो आप पधान मंतरी के या दूसरे मंतरियों के या भारती जनता पारिटी के प्रवक्ताओं के या फिर आज वाटसेप पर घूम रहे तमाम संदेशों को देख लीजे उसमें तरह तरह के फाइदे गिनाए जाएंगे वो फाइदे हैं या नहीं इन पर हम आप डिबेट कर सकते हैं लेकिन अगर मनने वाला उसे फाइदा मन रहा है तो फिर उनके लिए काफी है जिनको नजर में रखके ये फैसला किया गया या जिन पर इस पार्टी की नजर है अपने वोटों को हासिल करने के लिए कुछ फाइदों के तौर पर अगर आप सीधे कहेंगे तो ये है कि डिजिटल लेन देन बढ़ गया इसमें कोई शक नहीं है लेकिन क्या वो नटबंदी के ब वक्त आ चुका है इसलिए नटबंदी को इसका श्रे नहीं दिया जा सकता है हाँ नटबंदी के वजए से उसकी रफ़तार थोड़ी तेज़ जरूर हो गई है सबसे बड़ा नुकसान अगर नटबंदी का है तो पहला सबसे बड़ा नुकसान कष्ट जो हम सब लोगों को हिलना पड़ा, जाके लाइनों में लगना पड़ा, अपना समय खराब करना पड़ा, बहुत से लोगों के लिए तो बहुत मुश्किल होई, मेरे कुछ मित्र परिचोतों घरों में शादियां थी, वो किस तरह से इन परिवारों ने गुजारा किया, आप अंदाजा लगाई है, उस समय के याद करिये, अनोगनाईज बिजनेस जो है, छोटे व्यापार की कमर तूट गई बुरी तरह, वो आज तक उस जटके से उबर नहीं पाए हैं, कोशिश बहुत कर रहे हैं और नहीं उबर पाए हैं, इसके और वज़े हैं, कि बाद में GST भी आया, फिर करोना भी आया, लेकिन वो बहुत बड़ा जटका था और मेरे ख्याल से नोट बंदी का सबसे बड़ा नुकसान भी वही है, तो ये एक फैसला था, इसके बहुत सारे नतीजे आए, लेकि केवल दो एकनोमिस्ट्स ने अपनी बात रखी, आपका नजरिया कुछ और भी हो सकता है, हमारी कोशिश ये थी कि पांच साल बाद, जब कहीं कोई शोर शराबा सरकारी स्तर पर नहीं हो रहा है, तो कम सकम याद दिलाया जाए, कि कैतिहासिक फैसलस देश में हुआ था, औ और जया आप जानते ही हैं, एक दुर्भा के पूर्ण घटना घटी थी पिछले महीने, किसानों के प्रदर्शन के दौरान, खूब हंगामा हुआ, यूपी सरकार ने इस घटना में मारे गए लोगों के परिजनों को नियाय दिलाने के लिए एक S.I.T. का गठन किया, सुप्रीम कोट ने कहा है, कोट ने यूपी सरकार और इसकी S.I.T. के कान खीचे हैं, और हाई कोट के रिटायर जस्टिस की डेख रेख में आगे की जाच करवानी की बात कही है, इस पर यूपी सरकार के वकील हरिश सालवे ने कोट से कुछ वक्त मांगा, मामले के अगली स से यूपी सरकार के लिए इस पूरी इन्वेस्टिकेशन को लेखे जो लखीमपुर खेरी के केस में हो रही है, सुप्रीम कोट ने ये पूचा यूपी सरकार के से कि इस पूरी केस में दो अलग F.I.R. रेजिस्टर्ड हैं, एक F.I.R. उन मर्डर केसे के लिए रेजिस्ट कि वो इन दोनों केसे के बीच में इन्वेस्टिकेट कर पा रही है या यह जो evidence collection का काम हो रहा है, यह दोनों केसे में ओवरलाप हो रहा है, क्योंकि इन दोनों केसे को independent रखना बहुत जरोरी है, जैसा सुप्रीम कोट ने कहा है, सुप्रीम कोट की bench में जो Justice सूर्यकान थे, उन्होंने यहां तक ये भी बोला है कि ऐसा लग रहे है कि SIT जान मूच कर दोनों केसिस के evidence को overlap कर रही है एक accused को favor करने के लिए या उनको बचाने के लिए तो ऐसे सवाल सुप्रीम कोट की तरफ से सामने आए हैं आज यूपी सरकार की investigation को लेके हाला कि सुप्रीम कोट ने कोई final order में ये सारे observations नहीं डाले हैं उन्होंने सुनवाई Friday के लिए रख दी है लेकिन सुनवाई के दौरान ये महत्वपूंट सवाल सुप्रीम कोट की bench की तरफ से उठाए गए यूपी सरकार के लिए तो सुप्रीम कोट ने ये तो साफ कर दिया है कि पूरी investigation को लेके उनके कुछ concerns है जिनको यूपी सरकार को सुप्रीम कोट के सामने clarify करना पड़ेगा लेकिन इन जो concerns हैं जो issues सुप्रीम कोट ने highlight करें investigation को लेके इनको कैसे resolve करा जा सकता है ये main मुद्ध उठता है सुप्रीम कोट के सामने तो सुप्रीम कोट ने ये suggest किया है कि किसी और state के high court के जैसे suppose पंजाब और हर्याना के high court के कोई former judge को appoint कर दिया जाये इस case में ताकि ये investigation monitor हो सके day to day basis पर तब तक जब तक charge sheet file नहीं होती इस case में इसका main कारण यही है कि जो दो अलग-अलग F.I.I.R. register होई है किसानों के murder के लिए और political workers के murder के लिए इनको अलग रखा जाए इनकी investigation अलग रखी जाए और इसमें जो evidence collect हो रहा है और statement record हो रहे है वो भी अलग रखे जाए तो कोई और state के अगर judge इस investigation को monitor करते हैं तो वो ये देख पाएंगे कि S.I.T. अपने proper तरीके से investigation कर रही है बिना किसी overlap के दो cases में तो ये एक suggestion आया है Supreme Court की तरफ से जो हरी सालवी represent कर रहे थे UP सरकार को Supreme Court के सामने उन्होंने बोला है कि वो ये Supreme Court के suggestions लेके सरकार के पास वापस जाएंगे और उनसे inputs और suggestions मांगेंगे इस पूरे matter पे और इसी के लिए हरी सालवे को Friday तक का वक्त दिया है Supreme Court में अब Friday को आगे सुनवाई होगी और हमें ये पता चलेगा कि क्या कोई former high court judge appoint होंगे इस पूरी investigation को monitor करने के लिए और exactly क्या सुझाव आएंगे UP government की तरफ से ये make sure करने के लिए कि ये पूरी investigation एक independent और proper तरीके से की जाए विकास के तमाम दावों के बावजूद देश अभी भी घरीबी और भुकमरी जैसी समस्याओं से बाहर निकल नहीं सका है एक तरफ तो हम दुनिया के सबसे बड़े food producer हैं लेकिन दूसरी तरफ कुपोशन के आँखड़े सोचने के लिए मजबूर करते हैं कि जो हम उगा रहे हैं वो सही लोगों तक पहुँच क्यों नहीं पा रहा पहुचित हैं जिनमें से आधे से जादा यानि 17 लाग से भी जादा बच्चे गंभीर रूप से कुपोशित हैं और ये ताजा आँखड़ा तब सामने आया जब आई टी आई लगा कर इस बारे में पूचा गया तो केंद्रे महिला और बाल विकास मंत्राले ने ये सब बताया है एक पोशन ट्रैकर एप है जो निउट्रिशन प्रोग्राम की निगरानी करने के लिए बनाया गया था वहीं से चिंता जनक आँखड़े कलेक्ट हुए थे साथ में ये भी सुन लीजिये कि ये आखड़े 34 राज्यों और केंद्रे शासत प्रदेशों के हैं और सबसे टॉप पर कौन है? महराष्टर, बिहार, गुजरात इन तीन राज्यों में हालात बद से बत्तर है कुपोशन के मामले में ये संख्या अपने आप में चिंता जनक है लेकिन पिछले साल नवंबर की तुल्ला में और ज़्यादा चिंता पैदा करता है नवंबर 2020 से 14 अक्टूबर 2021 के बीच गंभी रूप से कुपोशित बच्चों की संख्या में 91% की बढ़ोतरी देखी गई है सवाल ये है कि एक साल में 91% तक कैसे बढ़ गया ये आखड़ा क्या कारण दहे होंगे हमने पूछा इंडियन इंस्टिट आफ टेकनोलोजी दिल्ली में असोसियेट प्रोफेसर और इंडियन एकोनोमिस्ट रितिका खेड़ा से देखिए ये जो आखड़े हैं वो महिला और जार्विकास मंत्राले से के पोशन ट्रैकल से जो आएं हैं वो वो डेटा आंगनवारी कलेक्ट करती है तो जो आंगनवारियां हैं देश की वहां पर बच्चों का वजन और उनकी लंबाई नापी जाती है और 2020 में जब कोवेट की पहली लहे थी और लॉकडाउन हुआ तो उस समय सब आंगनवारियां बंद कर दी गए और ये जो काम होता था आंगनवारी में बच्चों का वजन करना और लंबाई गिनना लंबाई नापना वो काम भी रुक गया था तो ये एक बात हो सकती है कि पिछले साल बहुत कम बच्चों को मॉनिटर किया गया और इस साल चूंकि कुछ-कुछ जगा पे आंगनवारियों की ये सारी सेवाएं फिर से शुरू हो गई हैं तो इसलिए भी वो नंबर बढ़ा होगा तो ये जो बड़ा है क्या बेस दोनों साल में सेम रही के नहीं वो जाने बिना कहना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि ये ऐसा समय था जब सारी सेवाएं डिस्रप्ट हो गई थी रुप गई थी लेकिन फिर भी हमें दूसरे आखनों से पता है जैसे नैशनल सामिली हेल्फ सववे है वहां से हमें पता है कि बच्चों में कूपोशन की समस्या देश में काफी गंभीर है वो पूरी लंबाई उनकी प्राप नहीं कर पाते और वजन भी उनका ओम्र के हिसाब से कम होता है तो ये जो समस्या है कूपोशन की उसको पोशन ट्रैकर के अलावा भी हम जानते हैं कि इस पर और काम करने की जरूरत है तो कैसे अचानक यहां पर इतना बड़ा आखड़ा देखने को मिल रहा है देखें यह जो पोशन ट्रैकर से आखड़े आए हैं वो कितना कितना कम्प्लीट है और उस कम्प्लीट अगर नहीं होगा तो फिर कितना विश्रस्मिया है इन दोनों चीजों पर एक सवाल है इसके बावजूर यह जरूर है कि नाशनल सामिली हेल्स सर्वे में जहां से हमें यही आखड़े भी मिलते हैं प्रपोर्शन वाले उसमें यह हमें पता है कि बिहार और गुजरात में सिती बहुत अच्छी नहीं है इसके अलावा मध्यप्रदेश में भी मेरे ख्याल से बहुत बुरा हाल था और महराश्य में भी वो बहुत अच्छी सिती नहीं है लेकिन इन आखड़ों के बिना पर यह कह देना कि यही तीन राज्यों में सबसे खराब सिती है मेरे ख्याल से थोड़ा सा फ्री मेचौर होगा क्योंकि जैसे मैंने बताया इस समय में नापने का काम और तोलने का काम पूरे तहां से नहीं हो पाया है अच्छे का आखरी सवाल है मेरा यह कुपोशन होता क्या है क्या यह अनाज की कमी से होता है या कोई और कारण है तो अगर हम कुपोशन की बात करें इसमें बहुत सारे अलग पहलू है सबसे पहले मैं यह कहूँगी कि जो डॉक्टर बाकर का है पॉरे दुनिया में बताया है कि जो बच्चे के पहले हजार दिन होते हैं जिनकी गिंती हम गर्ब से शुरू करेंगे वो पहले हजार दिन उसको कितना अच्छा पोशन और उसकी मा को कितना अच्छा स्वास्थ विद्धा मिलती है उस पर निर्भर है अब पोशन में केवल अनाज पे हम केंद्रिस ना हो, क्योंकि अच्छा पोशन के लिए हमें हरी सब्धियां और प्रोटीन वाले खाद्य प्रदार जैसे दाल हो गई, सोया हो गया, या अंडे हो गई, या मीट, एनिमल मीट, जो एनिमल प्रोटीन हैं, वो हमारे शरीक के लि और दूसरा ये भी के साथ में मा का स्वास, क्योंकि अगर मा स्वस्थ होगी, उसको अनिम्या खुन की कमी नहीं होगी, तो उसका बच्चा भी स्वस्थ पैदा होगा, उसका जनम के समय वजन कम नहीं होगा, और तीसरी बात कि आपको धंकी स्वास को विधाएं मिल रही है के नहीं, आपको अगर अनिम्या है, तो आपको उसकी आयन टैबलेट मिल रही है के नहीं, और अगर बच्चे को उल्टी दस लग गए है, तो क्या उसको ओर एस की बेसिक जो सुविधाएं हैं, वो मिल पा रही है के नहीं, ये तीनों का मिला जुला परिणाम है, के के साथ सभी सुनने वालों को सुचित किया जाता है कि वोईस नोट में, आवाज में अपना रियक्शन भीजना चाहते हैं, और वो आसान भी है, बस बैटन दबाईए भीजिए, तो नमबर है, लिख लीजिए, कि 99539-239-03, जो लोग दूर दर्शंग के अभिस्त हैं, उन नमबर आपने बताया है, उसमें पांच बार तीन आया है, तो याद तो बाकी पांच ही करने हैं, तीन की भरवार है इसमें, तीन साल में तीन की भरवार होनी भी चाहिए, 1997 में तीन जून की तारीक को दिल्ली के उपार सिनेमा हॉल में एक हादसा हुआ था, हुआ यूँ था कि सिनेमा हॉल में तब एक फिल्म चल रही थी, जिसका नाम था बॉर्डर, उसी वक्त हॉल में आग लगी, 69 लोगों की जान गई, हादसा इतना भयानक था कि आज भी द पिल्ली के लोग क्या देश भर के लोग भूले नहीं हैं, इस मामले में सिनेमा हॉल के मालिकों पर कारवाई हुई, गिरफतारी हुई, दो साल की सजा हुई, बाद में हाई कोट से सजा कम भी कराए गई, पिता और बेटे सुशील अंसल और गोपाल अंसल की सजा एक साल र कि मामले में अपने जुडाव से पल्ला जाडने के लिए वो लगातार सबूतों से छेड़ खानी कर रहे हैं, अब सवाल ये है किस मामले में पूरी सजा जो भी निरधारित थी, अंसल बंधूने काट ली, तीसलाग जुर्माना भी दिया, फिर ये साक्षियों से छेड़ परिवार एसोसेशन इन लोगों ने इसको परशु किया था, इसमें ये था कि जो केस डायरी थी, उसमें अंसल बंधूने अपने रसूख और पैसे के बल पे बहुत सारी गड़बडियां कर रखी थी, जहां जहां इनको लग रहा था उस रजिस्टर में, जो रजिस्टर इनके जांत रिपोर्ट का रजिस्टर था, उसमें से इन्होंने जिन पन्नों में ज्यादा गंभीर बातें लिखी इनके उपर आरोप साबित होते थे, वो पन्ने फार दिये गए थे और इसमें दिल्ली हाई कोट के एक मलाजिम, जिने शर्मा, उन्होंने इनसे पैसे खाक इनसे साथ गांट करके वो सारी चीजें इनको महया कराई और उनमें से रिजिस्टर के फन्ने फार के दिये, उनको मोटी रकम मिली थी, उन्हें भी साथ लाक रुपे का जुर्माना लगाया है ट्राइल कोट ने, और इसके साथ ही कई सारे सुबूतों से छेड़ चार गव इनने साथ साल की सजा, तो उन्हों को साथ साथ साल की सजा और साथ ही उन्हें डाई डाई करोड रुपे का नकच जुर्माना भी लगाया है अज़ा सर शुरू से देखों तो मामला ऐसा रहा, जिसमें कभी कुछ क्लियर हुआ नहीं कि किसकी लापरवाई थी, किसने जिम्मेदारी नहीं निभाई, तो थोड़ा सा फ्लेश बेक में जाकर बताएंगे कि कोट ने साथ से में किन्हीं जिम्मेदार माना, क्या सजा हु कि बहुत सारी ऐसी अनियमत पाएं थी, गैंगवे में इन्होंने आने जाने का जो रास्ता होता, वहां इन्होंने मोटी कमाई के लिए बीच में एक्स्टा चेर लगाकर गैंगवे का रास्ता संकरा कर दिया था, जिससे आग लगने के समय लोग भाग भी नहीं पाएंगे जो थोड़े बहुत टाइम ये जेल में रहे थे, बाके टाइम तो इनको जमाना मिल गई थी, एक भाई अभी किसी दूसरे मामले में जेल में हैं और एक विदेश में चले गए हैं, गोपाल अंसल और सोशेल अंसल में से, लेकिन अभी ये इसके माइने काफी जबरदर थे क्योंकि सुबूतों से छेड़-चाड़ के मामले में पट्याला उस अदालत ने इनको दोशी माना है। गूगल पॉड़कास्ट, एपल पॉड़कास्ट, विंक गाना जियो सावन पर हैं, यहां में सब्सक्राइब कर लिजिए और सारे पॉड़कास्ट सुनिए, लुथ फुठाइए। आज का दिन भर प्रोडियूस किया है खोश्बूने, साउंड मिकसिंग किया है कपिल देव सिंग ने, मेरा नाम है नितन ठाकुर, आप सुनते रहें आज तक रेडियो।